नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं थिएटर में रिलीज हुई एक हिंदी फिल्म के बारे में जिसका नाम है टाइगर थ्री। इसके लीड रोल में आपको नजर में आएंगे सलमान खान और कैटरीना कैफ और इस फिल्म के जो डायरेक्टर हैं उनका नाम है मनीष शर्मा। ये Y R F spy universe की तीसरी फिल्म है वॉर और पठान के बाद। अब सलमान खान से बहुत सारे लोगों को उम्मीदें थी, खास करके सलमान खान के जो फैंस है उनको, क्योंकि पिछले दो साल से सलमान खान का जो करियर है, उनकी जो फिल्में हैं वो अच्छी नहीं जा रही थी। बॉक्स ऑफिस पे लगातार उनकी फिल्में फ्लॉप हो रही थी और टाइगर थ्री से लोगों को बहुत ज़्यादा उम्मीदें थी कि सलमान खान इस फिल्म से कम करेंगे। अब इस फिल्म को देखने के बाद मेरा जो ओपिनियन बनता है उसको मैं अगर आपको बताऊं तो मेरे लिए मूवी दो हज़ार तेईस की वाहियात मूवी साबित होती है। मतलब दोस्तों ये मूवी इतनी फालतू है, इतनी वाहियात है कि इसको देखा नहीं जा रहा था। मतलब सच बता रहा हूँ, मेरा सिरदर्द पकड़ लिया था इस मूवी को देखने के बाद, इसको मैं झेल ही नहीं पा रहा था। मतलब इंटरवल आते आते तक तो सरदर्द यहाँ तक पहुंच गया था और मतलब छोड़ना तय ही था कि अब, अब मैं मूवी नहीं देख सकता। लेकिन फिर भी movie review करने के लिए पूरी मूवी देखनी पड़ रही है। लेकिन सच बता रहा हूँ, इतनी टेरिबल ये मूवी थी कि इसको झेलना, मतलब दो ढाई घंटे झेलना ही अपने आप में बहुत बड़ी बात हो जाती है। फिल्म की बेसिक स्टोरी लाइन की बात करें तो टाइगर वापस से आईएसआई एजेंट्स के साथ मिलके एक मिशन पे निकल पड़ते हैं जहां पे वो पाकिस्तान के पीएम ईरानी को बचाना चाहते हैं। अब वो क्या अपने मिशन में कामयाब हो पाते हैं या नहीं, ये जानने के लिए आपको पूरी फिल्म देखनी पड़ेगी। इस फिल्म की जो कहानी है वो आदित्य चोपड़ा ने लिखी है और सच बता रहा हूँ, कहानी को देखते वक्त एक ही चीज दिमाग में आ रही थी कि कौन सा गांजा करके आदित्य चोपड़ा ने इस फिल्म की कहानी को लिखा। सच बता रहा हूं, एक पांच साल का छोटा बच्चा भी इससे बेहतरीन कहानी लिख सकता है। इसकी कहानी इतनी वाहियात है, मतलब आप खुद सोचो, इंडिया का बेस्ट रो एजेंट आईएसआई के साथ हाथ मिलाता है, पाकिस्तान जाता है और पाकिस्तान के प्रधानमंत्री को रेस्क्यू करता है, उनको बचाता है। मतलब ये जो उन्होंने सोचा है ना, सच में उनके लिए तालियां बजनी चाहिए। कहां से इसी सोच लाते हैं। फिल्म में भर भर के पाकिस्तान का महिमा मंडन किया गया है। फिल्म में पाकिस्तान बार बार ये डायलॉग्स बोलते हैं कि जो प्रधानमंत्री दिखाई गई है पीएम ईरानी, वो क्या बोलती है कि पाकिस्तान तो एक अमन का देश है, वो सिर्फ और सिर्फ शांति चाहता है, अमन चाहता है। फिल्म में एक डायलॉग भी है कि वो भारत के प्रधानमंत्री को फोन लगाते हैं और पीएम ईरानी बोलती है कि पाकिस्तान ने तो सोच लिया है कि उसको नफरत या प्यार में से क्या चुनना है, क्या भारत ये सोच पाएगा, भारत ने क्या सोचा है। मतलब ये लोग ये पूछ रहे हैं कि हम आ, नफरत और प्यार में से क्या चुने, बल्कि नफरत कौन फैला रहा है, आतंकवादी कौन भेज रहा है, ये साजिशें कौन रच रहा है, ये हम सबको पता है। कारगिल युद्ध हो गया, पुलवामा अटैक हो गया, ये सब चीज हमको पता है। लेकिन ये लोग अभी भी पाकिस्तान का महिमा मंडन गाते हुए नहीं थक रहे हैं।
फिल्म की कहानी को भी अगर साइड में छोड़ दे तो भी फिल्म में देखने लायक कुछ भी नहीं है। ना ही इसके विजुअल हमें पसंद आते हैं और ना ही इसके एक्शन सीक्वेंसेस। एक्शन के नाम पे इन लोगों ने बस बंदूकें दिखाना शुरू कर दिया है। इधर से इधर बंदूक करते हैं, इधर से इधर बंदूक चलाते हैं, बस खत्म, यही इनका एक्शन है। एक्शन के नाम पे भी उन्होंने कुछ नया सोचा हो, कुछ ऐसी तरकीब निकाली हो, कुछ नहीं। बिल्कुल नजर में आ रहा था कि सलमान खान का जो बॉडी डबल है वही स्टंट कर रहा है। उनकी जो बॉडी है, उनकी जो पीछे का पोस्चर है, वो बिल्कुल साफ साफ नजर में आ रहा था। तो कुछ नया तो उन्होंने किया नहीं है। अब दोस्तों कहने को तो ये स्पाई यूनिवर्स है, लेकिन किसी कचरा यूनिवर्स से कम नहीं है, क्योंकि यूनिवर्स के नाम पे ये लोग सिर्फ और सिर्फ कैमियो दिखाते हैं। यहाँ पे पठान का कैमियो दिखा देंगे, ऋतिक रोशन का कैमियो दिखा देंगे और बात खत्म हो जाती है। यूनिवर्स का मतलब ये लोग सिर्फ और सिर्फ कैमियो दिखाना जानते हैं। इसके अलावा ना ही उन्होंने उन कैरेक्टर के पीछे कोई मेहनत की हो, ना ही कोई कहानी पे मेहनत की हो, ऐसा हमें लगता ही नहीं है। इन दोनों की कहानी हमें कहीं पे भी कनेक्टेड ही नहीं लगती। पठान टाइगर को बचाने क्यों आता है, टाइगर पठान को बचाने क्यों जाता है, वो जो कहानी में कनेक्शन आता है वो लगता ही नहीं है। बस अचानक से पठान आ जा रहे हैं, अचानक से टाइगर आ जा रहे हैं, कुछ भी फिल्म में दिखा दिया है। ना ही आपको कैमियो इंप्रेस कर पाता है और ना ही फिल्म की कहानी आपको इंप्रेस कर पाती है। परफॉर्मेंस की भी बात करें तो मैं क्या बताऊं, पहली बात आज तक और अभी तक भी कैटरीना को एक्टिंग नहीं आती है। इतनी वाहियात एक्टिंग कैटरीना कर रही थी, इमोशनल सीन पे तो वो क्या क्या कर रही थी, जब उसका बच्चा को इंजेक्शन नहीं मिलता है, मतलब आप उनकी डायलॉग डिलीवरी देखना, उनका चेहरे के एक्सप्रेशन देखना, क्या कर रही थी समझ में नहीं आ रहा था। इतनी टेरिबल एक्टिंग मैंने उनकी स्क्रीन पे देखी है। और सलमान खान भी अभी एक्टिंग करना भूल गए हैं, ऐसा ही लग रहा है। पिछली फिल्मों में भी उनको कुछ ज़्यादा आवाज़ नहीं कर रहे हैं, मुंह भी नहीं खोल रहे हैं, बस एकदम शांति से अपने सलमान खान के अंदाज में एक्टिंग कर रहे हैं, नहीं मज़ा आ रहा है। सीधा सीधा बोलूँ, सलमान खान इतनी एवरेज एक्टिंग कर रहे थे कि उनको देखने में ही मज़ा नहीं आ रहा था। एक डायलॉग में एक जोश होना चाहिए, एक पावर होनी चाहिए, वो लगता ही नहीं है। बिल्कुल ठंडी एवरेज एक्टिंग सलमान खान की तरफ से आ रही थी और फिल्म देखते वक्त बिल्कुल मज़ा नहीं आ रहा था। फिल्म के जो गाने हैं वो कान में से खून निकालने के अलावा कुछ काम नहीं करते हैं। तो मेरे लिए ये 2023 की सबसे घटिया मूवी है। ना ही ये मूवी आपको इम्प्रेस कर पाती है और ना ही इस मूवी में देखने में आपको मन लगता है। फिर भी अगर आपको ये मूवी देखनी है तो ये मूवी आपको थिएटर में मिल जाएगी। अगर आपके पास टाइम है और ऐसी कचर पट्टी वाली मूवी आपको देखनी है तो थिएटर में जाके देखिएगा। इस मूवी की जो लेंथ है वो ऑलमोस्ट दो घंटे पैंतालीस मिनट के आसपास है, जो बहुत ही बड़ी लगती है। इंटरवल में छोड़ने का भी मन कर रहा था और फिल्म में नींद भी आ जाती है। तो फिल्म कुछ भी आपको नया नहीं दे पाती। अगर आपको देखना है तो अपने दम पर ही देखना। मैं इस फिल्म को दूंगा ज़ीरो आउट ऑफ टेन स्टार्स। आपको रिव्यू कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएगा और अगर रिव्यू अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए फिर मिलते हैं। जय श्री राम।